Hey everyone, Supreme Court ने recently error decision and error apparent on the face of the record, error decision and error apparent on the face of the record, इन दोनों के बीच में डिफरेंस को क्लियर करते हुए ये भी क्लियर किया है कि Review को कब फाइल किया जा सकता है, किसके थ्रू एंड किन सर्कमस्टांसेस में अप्लाई किया जा सकता है। तो इस सेशन में उसी Judgement के साथ Review का मतलब क्या है, कब इसे अप्लाई किया जा सकता है एंड किन सर्कमस्टांसेस में किसके थ्रू अप्लाई किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Review को कोर्ट ऑफ इक्विटी से बोरो किया गया है। कहाँ से बोरो किया गया है? कोर्ट ऑफ इक्विटी से। एंड ये किस फिलोसफी के ऊपर डिपेंड है कि अगर किसी ह्यूमन बीइंग से कोई भी मिस्टेक होती है तो उसे करेक्ट किया जा सके, ताकि किसी भी तरीके का मिसकैरेज ऑफ जस्टिस ना हो, ताकि किसी भी तरीके का मिसकैरेज ऑफ जस्टिस ना हो। तो, तो Review का मतलब क्या है? Review का मतलब है री एग्जामिनेशन करना, री एग्जामिनेशन करना या रीकंसीडर करना। अब यहाँ पर जो री एग्जामिनेशन होगा, यहाँ पर रीजनिंग के बेस पे नहीं होगा, यहाँ पर रीजनिंग के बेस पे नहीं होगा, सिर्फ उसे रिकंसीडर करा जाएगा या फिर उसे सिर्फ एक बार और देखा जाएगा। पर जो डिसीजन एक बार किसी Judgement में या फिर किसी ऑर्डर में दिया जा चुका है, उस ऑर्डर को आप या उस Judgement को चेंज नहीं करोगे। यहाँ पर सिर्फ किसी मिस्टेक जो हुई है उसी को करेक्ट कर सकते हो। मतलब यहाँ पे आपको अपील वाली पावर यूज नहीं करनी है। क्यों? अपील में तो जो भी मिस्टेक होती है वो by the Superior Court correct की जा सकती है। एक कोर्ट अपनी ही Judgement की अपील को नहीं सुन सकता। जो error हुए हैं किसी भी record में उसी को करेक्ट किया जा सकता है by the same court, by the same जज। जैसे कि जब हमारा एग्जाम हो जाता है एंड लास्ट के 10 मिनट बचते हैं, तो हम क्या करते हैं कि पूरी की पूरी कॉपी को लास्ट एक बार और चेक कर रहे होते हैं ऊपर ऊपर से, तो इसे क्या बोल रहे हैं हम? Review बोल रहे हैं। वहां पे हम एनालाइज नहीं कर रहे, रीजनिंग नहीं लगा रहे कि ये इसमें ये आंसर आ सकता था, नहीं इसमें ये आंसर आ सकता था, जो कि Superior Court करती है। अगर कोई भी मिस्टेक आती है तो सबॉर्डिनेट कोर्ट का जो डिसीजन आता है उसमें सारी मिस्टेक को, उसमें सारी मिस्टेक को रीजनिंग के बेस पे एनालाइज किया जाता है, तो उसके लिए हम उसे बोलेंगे अपील में गया। पर सेम कोर्ट सेम जज उसको रीलुक कर रहा है, सिर्फ उसको दोबारा से देख रहा है, उस पर रीजनिंग को अप्लाई नहीं कर रहा, तो तब हम बोलेंगे Review, क्योंकि Review में बहुत लिमिटेड पावर्स होती है। पर जो हम आंसर लिख चुके हैं उसको पूरा का पूरा चेंज नहीं कर रहे, सिर्फ मिस्टेक को ठीक कर रहे हैं। तो Review को second examination of the matter भी बोल सकते हैं।
तो Review Application को कौन अप्लाई कर सकता है? अगर कोई भी पर्सन डिक्री या फिर किसी ऑर्डर से एग्रीव्ड है या फिर किसी ऑर्डर से एग्रीव्ड है, कोई डिक्री या फिर ऑर्डर, अगर कोई डिक्री या फिर ऑर्डर जिसकी अपील अलाउड है, जिसकी अपील अलाउड तो है पर उसे प्रेफर नहीं किया गया, पर उसे प्रेफर पार्टीज के थ्रू नहीं किया गया, तब हम Review की एप्लीकेशन को फाइल कर सकते हैं इन दी सेम कोर्ट जिस कोर्ट ने उस Judgement को या ऑर्डर को पास किया है। एंड सेकेंड, अपील अलाउड ही नहीं है बाय दी CPC, अपील अलाउड ही नहीं है तब भी हम Review Application को फाइल कर सकते हैं। And third one, court of small causes. Small causes court के डिसीजन को भी Review में सुना जा सकता है। Review Application किन ग्राउंड्स पर अप्लाई किया जा सकता है या फिर किन सर्कमस्टांसेस में अप्लाई किया जा सकता है? सबसे पहला, कोई नया या इम्पोर्टेंट एविडेंस डिस्कवर होता है जो कि पार्टीज की नॉलेज में पहले नहीं था या फिर प्रोड्यूस वो नहीं कर पाए, या फिर प्रोड्यूस नहीं कर पाए जिस टाइम वो डिक्री या फिर ऑर्डर बना था। एंड सेकेंड ग्राउंड क्या हो सकता है कि रिकॉर्ड में किसी भी तरीके की मिस्टेक या फिर किसी भी तरीके का एरर अगर हुआ हो तब भी Review Application को फाइल किया जा सकता है इस ग्राउंड पर। एंड नेक्स्ट ग्राउंड, कोई भी सफिशिएंट अदर रीजंस जो कि इनसे सिमिलर हो, Review Application को फाइल किया जा सकता है। तो मिस्टेक या फिर एरर किसी लॉ के बेस पर भी हो सकता है या फिर किसी फैक्ट पर भी हो सकता है, पर यहाँ पर सिर्फ एरर या मिस्टेक ऐसा होना चाहिए जिस पर रीजनिंग को अप्लाई ना करना पड़े, जिस पर रीजनिंग को अप्लाई ना करना पड़े, तभी आप Review Application को फाइल कर सकते हो। तो जिस कोर्ट ने Judgement या फिर ऑर्डर को पास किया है उस कोर्ट में जब एप्लीकेशन को फाइल कर दिया गया है, Review Application को फाइल कर दिया गया है, तो सफिशिएंट ग्राउंड अगर उस कोर्ट के ओपिनियन में लगता है तब वो एप्लीकेशन को ग्रांट कर देगी, अदरवाइज वो रिजेक्ट भी कर सकती है। अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट होती है तब इस केस में उस रिजेक्शन के अगेंस्ट में आप अपील को फाइल नहीं कर सकते। पर एप्लीकेंट अगर अपीयर नहीं हो पाता है, एप्लीकेंट अगर अपीयर नहीं हो पाता है जिसके कारण एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया गया, तब इसके पास ये राइट है कि वो अपनी फाइल को रेस्टोर करा सकता है। पर अगर Review Application को अलाउड कर दिया गया है, ग्रांट कर दिया गया है, तो दूसरी पार्टी के पास क्या राइट रहेगा, वो ऑब्जेक्शन लगा सकती है बाय अपील। तो अपील किसके अगेंस्ट में जाएगा? सबसे पहले जो एप्लीकेशन को अलाउड किया गया है, ग्रांट किया गया है, इस ऑर्डर के अगेंस्ट में भी अपील को फाइल किया जा सकता है, या फिर जो सूट में जो डिक्री या ऑर्डर पास हुआ है इसी डिक्री या ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील को फाइल किया जा सकता है। तो अपील को किसके अगेंस्ट में फाइल किया जा सकता है? या तो जो एप्लीकेशन को ग्रांट किया गया है, Review Application को ग्रांट किया गया है, इस ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील चली जाए, या फिर किसी सूट में जो डिक्री या ऑर्डर पास किया गया है इसके अगेंस्ट में अपील को फाइल किया जा सकता है अगर कोर्ट, अगर cpc में अलाउड है तो। पर इन सब के बाद सेकेंड Review को अलाउड नहीं किया गया, सेकेंड Review पर बार लगा हुआ है। तो Recent Judgement कौन सा था? मधुसूदन रेड्डी वर्सेस नारायणा रेड्डी 2022 का ये मैटर है, जिसमें Supreme Court ने क्या कहा कि किसी भी Judgement का Review किया जा सकता है अगर इसमें कोई भी मिस्टेक या फिर एरर होता है तो। पर अगर इस मिस्टेक या फिर एरर पर रीजनिंग को अप्लाई करना पड़े या फिर इस पर रीजनिंग को अप्लाई करना पड़े तब उस पर Review Application को फाइल नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि रीजनिंग को अप्लाई तो Superior Court ही कर सकती है। क्यों? क्योंकि ये अपील में ही एक्सरसाइज किया जा सकता है, क्योंकि Review में कोर्ट की पावर बहुत लिमिटेड होती है। तो सिर्फ इसमें मिस्टेक या फिर एरर जो रिकॉर्ड में है सिर्फ उसी को करेक्ट कर सकती है, या फिर, या फिर कोई न्यू एविडेंस या इम्पॉर्टेंट एविडेंस नॉलेज में आ जाए, डिस्कवर हो जाए जो पार्टीज की नॉलेज में नहीं था या फिर प्रोड्यूस ना कर पाए जिस टाइम वो डिक्री या फिर ऑर्डर पास हुआ था, तब इस केस में किसी भी Judgement की Review Application को फाइल किया जा सकता है। तो इस केस में error decision and error apparent on the face of the record, इन दोनों के बीच में डिफरेंस को क्लियर किया गया कि जो एरर डिसीजन होता है, जो एरर डिसीजन होता है ये सिर्फ Superior Court के थ्रू ही करेक्ट किया जा सकता है, in the appeal Superior Court के थ्रू ही करेक्ट किया जा सकता है एरर डिसीजन को। पर एरर अपीरेंट या mistake on the face of the record जो है ये by the same court Review को एक्सरसाइज, Review power को एक्सरसाइज करते हुए करेक्ट किया जा सकता है। तो जिस कोर्ट ने Judgement या फिर ऑर्डर को पास किया है वो गलत Judgement को, वो गलत डिसीजन को Review की पावर को यूज करते हुए करेक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर सबॉर्डिनेट कोर्ट कोई भी गलत डिसीजन देती है, कोई भी एरर डिसीजन देती है, तो इसकी पावर सिर्फ और सिर्फ Supreme Court के पास है कि इसको करेक्ट किया जा सके। सो, ये था हमारा छोटा सा सेशन। आई होप आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए हो। इसकी पीडीएफ आपको Telegram चैनल एंड पीडीएफ का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।